हेलो दोस्तों, नए साल में आपका स्वागत है। ये साल आपको खुशियों भरा और कामयाबी भरा रहे। आज एक नई serial killing की मूवी लाया हूँ। इस मूवी में mystery भी अच्छी खासी मेंटेन करके रखी है। तो चलो इस एक्साइटिंग मूवी का एक्सप्लेनेशन देखते हैं। जैसे ही बारह बजते हैं, पूरे शहर में आतिशबाजी शुरू होती है। नए साल की नई शुरुआत, मगर जीआ के लिए कोई सपना नहीं बचा। शहर के बाहर नदी किनारे कार में बैठी वह अपने गले पे गन लगाती है। बस एक फायरिंग और जिंदगी खत्म। सुसाइड का वह फैसला कर चुकी थी कि तभी एक लड़की उसकी कार के पास आती है। जीआ ट्रिगर दबाती है, मगर निशाना चूक जाता है। वह बच जाती है। बाहर खड़ी वह लड़की उसे नदी की ओर इशारा करके वहां से भाग जाती है। तो अब जीआ, जो एक पुलिस डिटेक्टिव है, टॉर्च लाइट में नदी किनारे आती है तो रिप्रैप में पड़ी एक लड़की की लाश उसे नजर आती है। एक पल वह डर जाती है। अब वह पुलिस आती है। Police chief captain Willie crime location पे पहुंचता है, जो जीआ को अच्छी तरह जानता है। वो जीआ की कार में बैठता है और कार के अंदर रूफ पे लगे ब्लड और बुलेट के निशान को देखता है, जिससे वह वाकिफ है। वह दाग कुछ महीने पुराना है। जीआ ने चलाई बुलेट भी उसे मिल जाती है। वो जीआ से उसकी गन लेके वहां से चला जाता है। अब पता चलता है जीआ के फियांसे नाथन ने कुछ महीनों पहले जीआ की इसी कार में खुद पे बुलेट चला के सुसाइड की थी। रूफ पे लगा वो निशान उसी सुसाइड का है। उस इंसिडेंट से जीआ पूरी तरह से डिप्रेशन में चली गई थी और खुद को भी खत्म करना चाहती थी। दूसरे दिन वो विली के केबिन में पहुंचती है। जीआ विली के अंडर ही काम करती है। जीआ ने अपने ट्रांसफर के लिए एप्लीकेशन दिया है, मगर विली ने उसे होल्ड पे रखा है। वह चाहता है कि नदी किनारे मिली उस लड़की की केस को अब जीआ सुलझाए। उसके बाद ही वह उसके ट्रांसफर के पेपर फॉरवर्ड करेगा। जीआ को सिंडी के साथ मिलकर ये केस हैंडल करना है। सिंडी ने पुलिस एकेडमी में टॉप किया है और हाल ही में पुलिस फोर्स ज्वाइन की है। विली को लगता है कि अगर जीआ केस में बिजी रहेगी तो वह उसके डिप्रेशन से भी दूर रहेगी। तो अब न चाहते हुए भी जीआ केस को सॉल्व करने में लग जाती है। अब हमारे सामने शेनॉन आता है, जो ताइवान में थाई इमिग्रेंट है। वह वारिया नाम की लड़की से बहुत प्यार करता है, हमेशा उसकी यादों में खोया रहता है। थाईलैंड से ताइवान आए इललिगल इमिग्रन्ट के झूठे पेपर्स बना के उन्हें जॉब दिलाने का काम भी शेनॉन करता है। सुबह सुबह उसका दोस्त डैनी उस पर नाराज होता है कि शेनॉन कल रात उसे बिना बताए उसकी टैक्सी ले गया, क्योंकि नो एंट्री में टैक्सी चलाने का फाइन मार के ट्रैफिक पुलिस ने उसका चालान उसे भेजा है। शेनॉन उससे कहता है कि थर्टी फर्स्ट की रात वो उसकी टैक्सी नहीं ले गया था, वह घर पे ही था, वारिया का इंतजार कर रहा था। वारिया चार दिनों से गायब है, उसका फोन भी नहीं लग रहा, जिससे शेनॉन टेंशन में है। अब जीआ और सिंडी दोनों ऑटोप्सी डॉक्टर से मिलती है, जिसने कल रात मिली उस अनजान लड़की की डेड बॉडी को एग्जामिन किया है। डॉक्टर बताता है कि लड़की के शरीर से उसका हार्ट निकाला गया है और उसकी रिंग फिंगर भी काटी गई है। रिंग फिंगर यानी जिस उंगली में मैरिज रिंग पहनी जाती है वह लड़की के उंगलियों से स्किन निकाली गई है ताकि उसकी पहचान ना हो सके। लड़की को दो तीन दिन हथकड़ियों से बंधा गया था। लड़की के पेट पे थाई भाषा में कोई टैटू बनाया गया है, शायद लड़की थाईलैंड की है, मगर मौत की वजह कार्बन मोनोऑक्साइड के सफोकेट होने से हुई है। जीआ के समझ में नहीं आता कि शरीर से सिर्फ हार्ट और एक उंगली निकालने के पीछे क्या लॉजिक है।
डॉक्टर बताता है कि ऐसा मानना है कि रिंग फिंगर की नस सीधा हार्ट तक पहुंचती है, इसीलिए उसे प्यार की नस भी कहा जाता है। तो इस मर्डर का कनेक्शन प्यार से है। लगता है किलर इमोशनली हर्ट हुआ है। यहाँ रात को शेनॉन घर पे आता है तो देखता है एक लड़की उसके शॉप का दरवाजा खटखटा रही है। बड़ी मुश्किल से पुलिस से बचाते हुए वो उसे अंदर लेके आता है। शेनॉन अपने शॉप की ऊपरी मंजिल पे रहता है। लड़की से पता चलता है कि वो वारिया की छोटी बहन साइपिन है। वो भी वहाँ जॉब के सिलसिले में आई है, मगर पिछले एक हफ्ते से उसका वारिया से कोई कांटेक्ट नहीं हो रहा था। शेनॉन साइपिन को पहचानता है। वो नहीं चाहता साइपिन भी अपनी बहन की कदमों पे चल के इस देश में चोरी छिपे रहे। साइपिन की बातों से पता चलता है कि वारिया ने शेनॉन के साथ ब्रेकअप करके किसी साइमन नाम के थाई लड़के को पकड़ लिया था, जिससे शेनॉन का दिल टूट गया था और वारिया को ऐसा करने के लिए साइपिन ने ही उकसाया था, क्योंकि शेनॉन उसके और वारिया के रिश्ते को लेके सीरियस नहीं हो रहा था। साइपिन शेनॉन से कहती है कि भले वारिया ने तुम्हें छोड़ा था, मगर अंदर से वो तुम्हें चाहती थी। या नाथन की मौत से जिया इस कदर इमोशनल हुई है कि वो रात को उस कार में सोना पसंद करती है जिसमें नाथन ने सुसाइड की थी। तभी रात को पुलिस कंट्रोल रूम में किसी अनजान आदमी का फोन आता है। वो बताता है कि पुलिस को नदी किनारे जिस लड़की की लाश मिली है उस लड़की का नाम वारिया है। दूसरे दिन विली ये बात जिया को बताता है। किसी पे फोन से फोन किया गया था। अब विली को पता चलता है कि उस पे फोन पे किसी ने बॉम्ब जैसी कोई चीज रखी है, तो अब बॉम्ब स्क्वाड को बुलाया जाता है। पे फोन पे रखे उस रेड बॉक्स को निकाला जाता है तो पता चलता है कि वो बॉम्ब नहीं है। अब जब बॉक्स खोला जाता है तो उसमें कुछ फोटोज और एक हथकड़ी मिलती है। बॉक्स पे मिले फिंगरप्रिंट से पता चलता है कि वह साइमन के है, जो थाई वर्कर है, मगर साइमन गायब है। दूसरी ओर साइपिन के नकली पेपर्स और आईडी कार्ड बनाने के लिए शेनॉन उसे एजेंट के पास ले जाता है। एजेंट फोगो बड़े प्यार से साइपिन के फोटोज निकालता है। फोगो इलीगल इमिग्रेंट के पेपर्स और पासपोर्ट बनाने में एक्सपर्ट है। यहाँ उस रेड बॉक्स में रखे पेपर्स और फोटोज से पता चलता है कि नदी किनारे मिली लाश वारिया की है। वारिया इलीगल थाई इमिग्रेंट वर्कर थी, जो ताइवान में पिछले छह साल से रहती थी। उन्हें वारिया का साइपिन के साथ वाला फोटो भी मिलता है, जो अभी अभी ताइवान में लैंड हुई है। अब जिया बॉक्स में मिले फोटोज से लिंक लगाने की कोशिश करती है। जिया की थियरी के हिसाब से किलर ने बॉडी को दफन करने की बजाय रिस्क लेके उसे नदी किनारे इसलिए फेंका क्योंकि वह चाहता था कि बॉडी डिस्क्लोज हो, और साइमन ने ये रेड बॉक्स इसलिए रखा ताकि वह चाहता है कि वारिया की मौत की तहकीकात हो। जिया इस नतीजे पे पहुंचती है कि साइमन ने मर्डर नहीं किया, मगर वो इस मर्डर के बारे में बहुत कुछ जानता है। तो अब जिया और सिंडी साइमन को ढूंढने का फैसला करती है। यहाँ साइपिन शेनॉन के घर में अकेली होती है कि तभी उसे किसी आयुनी का फोन आता है। वह साइपिन से अजीब सी आवाज में कहती है कि वह वारिया की दोस्त है और वारिया किसी मुसीबत में फंसी है।
आयुनी बताती है कि वह साइपिन के बर्थडे के एक दिन पहले उसे पिकअप करने एक टैक्सी भेजेगी जो उसे वारिया के पास ले जाएगी। आयुनी साइपिन को वार्न करती है कि वह शेनॉन से बच के रहे। अब कुछ दिन गुजरते हैं मगर साइपिन को काम नहीं मिलता और ना ही वारिया का कुछ पता चलता है, जिसकी वजह से वह शेनॉन पे गुस्सा होती है। शेनॉन उससे कहता है कि ताइवान में काम मिलना इतना आसान नहीं। या जिया को वारिया के कॉल रिकॉर्ड से पता चलता है कि वारिया के मौत के बाद भी उसके फ़ोन से किसी को फ़ोन किया गया था और वो फ़ोन जिस औरत को किया गया था उसका नाम आयुनी है, मगर आयुनी भी मिसिंग है। तो आयुनी के कॉल रिकॉर्ड से पता चलता है कि उसके फ़ोन से लास्ट कॉल साइपिन को किया गया है, जो वारिया की छोटी सिस्टर है। वारिया, आयुनी और साइमन के कॉल रिकॉर्ड से पता चलता है कि ये तीनों और एक नंबर के कांटेक्ट में थे और वो नंबर शेनॉन का है। तो अब ये दोनों शेनॉन के शॉप में पहुंचती है, मगर शेनॉन वारिया को पहचानने से इनकार करता है। जिया जानती है शेनॉन इलीगल थाई वर्कर्स को जॉब दिलाने का काम भी करता है। वह शेनॉन से कहती है कि उन्हें एक थाई लड़की की डेड बॉडी मिली है, तो वह मॉर्ग में आके उसे आइडेंटिफाई करे। ये बात सुन के शेनॉन शॉक होता है। मॉर्ग में आके वो कंफर्म करता है कि वो बॉडी वारिया की है, मगर अब वो शॉक में चला जाता है। उसके इमोशन को झंझोड़ने के लिए जिया एक पुलिस वाले को गुंडा बना के शेनॉन के पास भेजती है। वो गुंडा बना पुलिस वाला जब शेनॉन से वारिया के बारे में गंदी बातें करता है तो शेनॉन उसे मारपीट करता है। जिया कंफर्म होती है कि शेनॉन इमोशनली वारिया में इन्वॉल्व था और इस केस का मेन मुद्दा प्यार ही है। शेनॉन जिया को बताता है कि वारिया उससे शादी करना चाहती थी, मगर ऐसी हालत में वो शादी की जिम्मेदारी नहीं लेना चाहता था, तो उसने उसे कुछ दिन रुकने के लिए कहा। 25 दिसंबर को वारिया ने उसे कॉल करके कहा कि वो उसके साथ ब्रेकअप कर रही है और वही उनकी आखिरी बात थी। उसके बाद वारिया लापता हुई। वारिया की मौत से शेनॉन फ्रस्ट्रेट हुआ है। जब सिंडी उसे बताती है कि वारिया की मौत के बाद उसके फोन से आयुनी को फोन किया गया था, तो वह सुन के शेनॉन शॉक होता है। वह साइमन को भी पहचानने से इनकार करता है, मगर उसे इतना पता है कि अब साइपिन की जान को धोखा है, तो वह उसे डैनी के घर शिफ्ट करने का फैसला करता है, मगर साइपिन जाने को तैयार नहीं। शेनॉन साइपिन को पैसे देके कहता है कि पुलिस और शायद किलर भी उसकी तलाश में है, मगर साइपिन इतनी गुस्से में है कि वह जाते जाते डैनी की कार पे डेंट मार के जाती है। जिया शेनॉन पे नजर रखे हुए है। अब वह शेनॉन के कार का पीछा करती है। शेनॉन किसी सुनसान जगह बसी एक फैक्ट्री में चला जाता है जहाँ साइमन छुपा हुआ है। वो बहुत डरा हुआ है। वो शेनॉन से कहता है कि उसने वारिया को नहीं मारा, उसने सिर्फ उसकी डेड बॉडी को नदी किनारे फेंका। या फैक्ट्री के बाहर कार में बैठी जिया सिंडी से उसकी गन लेके अंदर जाने निकलती है। तभी साइमन पिछले दरवाजे से बाहर भागता है। शेनॉन साइमन का पीछा करने लगता है। चेस के बाद शेनॉन साइमन को दबोच लेता है। जिया भी वहां पहुंच जाती है, मगर चारों की हाथापाई में साइमन जिया से उसकी गन छीनता है। वह जिया से कहता है कि उसने वारिया को नहीं मारा। इतना कह के वह गन गले से लगा के ट्रिगर दबा देता है। साइमन वहीं पे मर जाता है। साइमन की मौत से विली जिया पे बहुत गुस्सा होता है, क्योंकि किलर तक पहुंचने के लिए साइमन एक बहुत बड़ी कड़ी थी। जिया विली को प्रॉमिस करती है कि एक वीक के अंदर वो एक केस सॉल्व करेगी। अब जिया शेनॉन को आज़ाद करते हुए कहती है कि अगर वो मदद नहीं करना चाहता तो वह घर जा सकता है। शेनॉन बताता है कि साइमन ने वारिया को नहीं मारा, मगर उसके चेहरे पे डर को देख के लगता है ये सीरियस मैटर है। अब जिया शेनॉन को बताती है कि वारिया ने मेरी जान बचाई है। मैं कार में बैठ के सुसाइड करने जा रही थी, मगर वो मुझे खींच के उसकी लाश तक लेके आई। शायद वो चाहती है कि मैं उसके कातिल को ढूंढूं। अगर तुम उससे सच्चा प्यार करते हो तो मेरी मदद करो। रात को शेनॉन जिया को कॉल करके एक जगह बुलाता है। वहां दफन की हुई एक औरत की लाश वह बाहर निकालता है और जिया से कहता है कि वह लाश आयुनी की है जिसे वह ढूंढ रही है। अब वह सीधा जिया को बताता है, एक जनवरी को मुझे मेरे बॉस मेकोंग ने बुलाया। मेकोंग ताइवान का एक ऐसा सबसे बड़ा एम्प्लॉयर है जो इललिगल इमिग्रन्ट को जॉब पे लगाता है। किसी ने आयुनी का मर्डर करके उसकी लाश को मेकोंग के पास भेजा था। ये पहला वाकया नहीं था, इसके पहले भी कई इमिग्रेंट लड़की के मर्डर करके उनकी लाश को मेकोंग के पास भेज दिया गया था। मेकोंग ने आयुनी की लाश को डिस्पोज करने की जिम्मेदारी मुझ पर सौंपी। कल मुझे साइमन से पता चला कि वारिया का भी आयुनी की तरह मर्डर करके उसकी लाश को मेकोंग के पास भेज दिया गया था। वारिया की लाश को डिस्पोज करने का काम मेकोंग ने साइमन पे सौंपा, मगर साइमन चाहता था कि वारिया का कातिल पकड़ा जाए, इसलिए उसने वारिया को दफन करने के बदले उसकी लाश को नदी किनारे फेंका और पुलिस को इन्फॉर्म किया। अब जिया और शेनॉन आयुनी की लाश को शॉप में लेके आते हैं। जिया आयुनी की बॉडी को चेक करती है तो उसे पता चलता है कि आयुनी का भी हार्ट निकाला गया है और उसकी रिंग फिंगर काटी गई है। वह सिंडी को मैसेज करके बोलती है कि वह आयुनी के कॉल हिस्ट्री को चेक करे। सिंडी जिया को बताती है कि वारिया की मौत के बाद उसके फ़ोन से आयुनी को फ़ोन किया गया था, तो आयुनी की मौत के बाद उसके फ़ोन से साइपिन को फ़ोन किया गया, मतलब अब साइपिन की जान खतरे में है। जिया को पता चलता है कि वारिया की मौत 26 दिसंबर को हुई जब उसका बर्थडे था, तो आयुनी की मौत 31 दिसंबर को हुई जब उसका बर्थडे था। मतलब किलर लड़कियों को उनके बर्थडे के दिन मारता है और साइपिन का बर्थडे कल 6 जनवरी को है, तो सिर्फ एक दिन बचा है। किलर इमिग्रेंट औरतों को मार रहा है। पहले उसने थाई वारिया को मारा, फिर इंडोनेशियन आयुनी को मारा, मगर जिया के समझ में नहीं आ रहा कि किलर मर्डर करके डेड बॉडी को उनके एम्प्लॉयर के पास क्यों भेजता है, वो इतनी रिस्क क्यों ले रहा है, वह ऐसा करके क्या संदेश देने की कोशिश कर रहा है। अब शेनॉन जिया के साथ डैनी के घर जाता है क्योंकि साइपिन उसके घर में है, मगर वहां ना साइपिन होती है ना डैनी। यहाँ पुलिस को एक सीसीटीवी फुटेज से पता चलता है कि साइपिन एक टैक्सी में बैठकर कहीं चली गई। तभी किसी अनजान जगह चेयर से बंधी पड़ी साइपिन हमें दिखाई देती है। यहाँ सिंडी जिया को वो सीसीटीवी फुटेज दिखाती है जिसमें साइपिन एक टैक्सी में बैठकर कहीं जाती हुई दिखाई देती है। शेनॉन से जिया को पता चलता है कि वह टैक्सी डैनी की है, तो शेनॉन डैनी को फोन करके रात को ढाबे पे बुलाता है। अब रात को जैसे ही डैनी ढाबे पे आता है सिंडी उसे अरेस्ट करती है। डैनी उनसे कहता है कि वो कभी साइपिन को कहीं लेके गया ही नहीं। अब जिया फिर से फुटेज देखती है तो उसे पता चलता है कि वह टैक्सी डैनी की है ही नहीं, क्योंकि उस पर साइपिन ने गुस्से से बनाया हुआ वो डेंट नहीं है जो डैनी की टैक्सी पे है। कोई तो डैनी की टैक्सी का डुप्लीकेट नंबर बना के काम कर रहा है। वो देख के डैनी को भी समझ में आता है क्यों आए दिन उसके घर ट्रैफिक पुलिस के फाइन के चलान आया करते हैं। हालांकि वह कभी रूल्स नहीं तोड़ता, तो ये टैक्सी वो रूल्स तोड़ रही है। तो अब जिया ट्रैफिक पुलिस के डेटाबेस में जाके उन चालान की डिटेल्स चेक करती है तो उसे पता चलता है कि वह टैक्सी कई बार एक ही जगह के नो एंट्री में जाया करती है। तो अब जिया, शेनॉन और सिंडी वहां पहुंचते हैं तो वहां उन्हें पार्क की हुई वो टैक्सी दिखाई देती है। उस पर डैनी की टैक्सी का डुप्लीकेट नंबर होता है। अब जब वह टैक्सी के अंदर टॉर्च मारते हैं तो वहां उन्हें अंदर गिरा हुआ किसी का डुप्लीकेट लाइसेंस दिखाई देता है, जिस पर नाम तो डैनी का है मगर फोटो फोगो का है। वही फोगो जो इललिगल इमिग्रन्ट के नकली पेपर्स और आईडी बनाता है। या उस अनजान जगह जहां साइपिन को बांध के रखा है वहां वह किलर एक केक हाथ में लेके आता है, क्योंकि कल साइपिन का बर्थडे है। ऑफ कोर्स वो किलर फोगो ही है। साइपिन फोगो के इरादे जान चुकी है तो वो उससे मिन्नतें करती है कि वो उसे ना मारे, वो उसके लिए कुछ भी करने के लिए तैयार है। फोगो उससे पूछता है, क्या मेरे साथ मेरी पत्नी बनके जिंदगी भर रहोगी? साइपिन हाँ कहती है। फोगो उससे कहता है, यह जवाब तो मैं कई लड़कियों के मुंह से सुन चुका हूँ और भुगत भी चुका हूँ। तुम जैसी लड़कियां अपने मतलब के लिए सफाई से झूठ बोल देती है, तुम्हें किसी के दिल की क्या परवाह। जैसे ही पहला मौका मिलेगा तुम भाग जाओगी, और अभी भी तुम यही सोच रही हो ना। तुम जैसी लड़कियों के लिए मैंने बर्थडे सेलिब्रेशन अरेंज किया है। जिस दिन बर्थडे है उसी दिन तुम जैसे लड़कियों का डेथ डे होगा। You deserve to die. अब फोगो बर्थडे कैंडल से कार्बन शीट जलाता है, जिससे पैदा होने वाला कार्बन उस बंद रूम में पॉइजन का काम करने वाला था और जिससे साइपिन की मौत होने वाली थी। दूसरी ओर जिया और शेनॉन फोगो की राह देख रहे हैं, क्योंकि साइपिन को बचाना उनकी प्रायोरिटी है कि तभी कार लेके फोगो वहां आता है। उन दोनों को देख के वह कार से भागने की कोशिश करता है, मगर जल्दबाजी में उसकी कार दूसरी कार से टकरा जाती है। अब फोगो चाकू लेके वहां से भागने जाता है तो शेनॉन उसे दबोचता है, मगर फोगो उसे चाकू से घायल करके भागता है। तो आगे सिंडी उसे पकड़ लेती है। अब जिया और शेनॉन उस पर झपट के उसे अरेस्ट करते हैं, मगर इस हाथापाई में सिंडी बुरी तरह घायल होती है। सिंडी को इमरजेंसी में हॉस्पिटल एडमिट किया जाता है। फोगो बताने को तैयार नहीं कि साइपिन को उसने कहाँ रखा है, तो अब उसे उसके फोटो स्टूडियो लाया जाता है। शेनॉन स्टूडियो की ऊपरी मंजिल जाता है तो वहां उसे फोगो का स्पेशल रूम दिखाई देता है, जहां फोगो मर्डर की हुई लड़कियों की फोटो फ्रेम के साथ अपना फोटो निकाला करता है। वहां लगाए कई लड़कियों के फोटो से पता चलता है कि फोगो ने कई लड़कियों का मर्डर किया है। उसी फोटो में शेनॉन को वारिया की फोटो फ्रेम दिखती है, जिससे इमोशनल होकर वो रोने लगता है। अंदर के वार्डरोब में शेनॉन को उन लड़कियों की कटी हुई उंगलियां और प्रिजर्व किए हार्ट भी दिखाई देते हैं। अब जिया भी फोगो को ऊपर के उस रूम में लेके आती है और वो नज़ारा देख के पूरी तरह शॉक होती है। फोगो से पता चलता है उसने कम से कम 20 लड़कियों का मर्डर किया है। अब गुस्से से शेनॉन फोगो को मारने की कोशिश करता है तो जिया उसके पैर पे गोली मार के उसे रोकती है। फिर वो फोगो को लेके उस जगह निकलती है जहां वो उन लड़कियों को मारा करता है।
रास्ते में जिया उससे पूछती है, उसके साथ ऐसी क्या बात हुई कि वो इमिग्रेंट लड़कियों का मर्डर करते फिर रहा है और उनकी डेड बॉडीज को उनके एम्प्लॉयर के पास भेजा करता है। फोगो बताता है कि दो साल पहले वो एक इंडोनेशियन लड़की अनीसा से प्यार करने लगा था। वो भी इललिगल इमिग्रंट थी। अनीसा उससे शादी करने वाली थी। फोगो ने उसके लिए वेडिंग रिंग बनाई। अनीसा का पासपोर्ट फोगो ने अपने पास छुपा के रखा था ताकि वो उसे छोड़ के जा ना पाए। तो एक शाम जब फोगो का बर्थडे था, तब अनीसा ने बड़ी चालाकी से फोगो को बेहोश किया और अपना पासपोर्ट लेके वो इंडोनेशिया भागी और अपनी वेडिंग रिंग को वहीं पे छोड़ दिया। मानो उसने फोगो के पैर को धुतकारा था, जिससे फोगो का दिल इस कदर टूट गया कि उसने इन सेल्फिश इमिग्रेंट लड़कियों से बदला लेना शुरू किया। वो उन्हें उन्हीं के बर्थडे पे मारता गया, उनकी रिंग फिंगर और उनका दिल निकालता गया। फिर उनकी लाश को उनके एम्प्लॉयर के पास भेज के उन्हें एक तरह से धमकी देता था कि वह ऐसी इललिगल इमिग्रेंट लड़कियों को काम पे ना रखे। तभी कार में बैठे बैठे फोगो की नज़र कार के रूफ पे पड़े बुलेट के और ब्लड के निशान की ओर जाती है। वो जान जाता है कि जिया के बॉयफ्रेंड ने उसी कार में सुसाइड की है। वो उससे कहता है कि तुम्हारा प्यार भी तुम्हें अकेला छोड़ के भागा है। इस तरह सुसाइड करना भगोड़े की निशानी है। अब वो उस सुनसान फैक्ट्री में आते हैं जहाँ साइपिन को बांध के रखा है। मगर जैसे ही फोगो लॉक का पासवर्ड डाल के दरवाज़ा खोलता है, वह अंदर भाग के दरवाज़ा बंद करने की कोशिश करता है, मगर जिया अपना हाथ डाल के उसे रोकती है। अब जब वह फोगो पे बुलेट चलाती है तो वह अंदर भागता है। जिया उसे ढूंढते हुए अंदर आती है तो अब फोगो आइस ब्रेकर साइपिन के गले पे टिका के जिया को गन फेंकने पे मजबूर करता है। जिया गन फेंक देती है। अब फोगो जैसे ही बाहर भागने की कोशिश करता है, जिया उस पर झपट पड़ती है। दोनों में काफी हाथापाई होती है। फोगो हथकड़ी से जिया का गला दबाने की कोशिश करता है तो जिया पासी पड़ी गन उठा के फोगो को शूट करती है। मरते हुए फोगो जिया से कहता है कि भले मैं मर रहा हूँ, मगर तुम भी यहाँ से बाहर नहीं जा पाओगी, क्योंकि बिना पासवर्ड डोर खुलेगा नहीं। जिया बुलेट्स चला के दरवाजा खोलने की कोशिश करती है, मगर दरवाजा नहीं खुलता। तभी उसे नाथन की बात याद आती है कि वह जिंदगी में कभी उसकी तरह हार नहीं मानेगी। तो अब जिया वहां पड़े सिलेंडर से दरवाजे पे लगी बुलेट प्रूफ ग्लास तोड़ देती है। फिर बेहोश पड़ी साइपिन को उठा के दरवाजे के पास लाके उसे फ्रेश एयर देती है। साइपिन बच जाती है। अब एक वीक गुजरता है। जिया अपनी उस कार को जंक यार्ड में देके उसे स्क्रैप कराती है और अपनी वेडिंग रिंग कार की सीट पे रख देती है। जैसे नाथन से उसने प्रॉमिस किया था, वैसे ही एक नई उम्मीद के साथ जीने का उसने फैसला किया है। तो दूसरी ओर शेनॉन हॉस्पिटल जाके वारिया की राख और अस्थियां साइपिन के सुपुर्द करता है तो सिंडी भी ठीक हो जाती है। वह भी अब जिया को अपना आदर्श मानने लगी है। मूवी यहाँ खत्म होती है। दोस्तों, एक्सप्लेनेशन कैसे लगा comment में ज़रूर बताना और नए व्यूवर्स को रिक्वेस्ट करूंगा, अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना ताकि नई नई मूवी आपके सामने लाने का हमारा जोश बना रहे। फिर मिलेंगे। Thanks for watching.